Welcome back to my channel Rumi's music cooking and craft. आज मैं एक woolen wall Hanging बनाऊंगी और इसे बनाने के लिए हमें चाहिए काफ़ी सारे कलरफुल वूल। और मैंने यहाँ पे एक मिरर का फ्रेम ले लिया है और ये थोड़ा सा गोटा रखा हुआ है। चाहिए हमें सीजर और ग्लू। हैंगिंग को आप जितना लंबा बनाएंगे उसी हिसाब से आप वूल का लंबाई रख लीजिएगा। तो मैं यहाँ पे करीबन 24 इंचेस लंबाई में ऐसे करके वूल को 6 बार घुमा लूंगी। थोड़ा मोटा बना लेना है। और इसे काट लूंगी। अब वूल को मैंने ऐसे फोल्ड कर लिया है ऐसे, और फ्रेम के ऊपर ऐसे रखना है और पीछे के साइड से इसको इसके अंदर से ऐसे नॉट लगा देना है। सारे सेम साइज के काट लेना है। आपको जितने कलर यूज करना है आप पे डिपेंड करता है। तो मैंने यहाँ पे जो जो कलर्स यूज़ किया है, मैंने दो दो लाइंस उसके बना दिया है। पहले यहाँ पे मैंने बीच में दो ब्लू रखा है, फिर दोनों साइड में दो पिंक पिंक, और फिर दोनों साइड में दोनों स्काई, फिर उसके बाद दोनों साइड में दोनों ब्लू। तो मैंने ये पैटर्न बना लिया है। आप अपने मनपसंद कलर का यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारे नॉट मैंने लगा दिया है। अब एक टसल बना लूंगी ऊपर में लगाने के लिए। तो टसल बनाने के लिए ऐसे स्काई कलर का मैंने यहाँ पे वूल ले लिया है। इसको ऐसे कई बार घुमा के थोड़ा मोटा सा बना लेंगे और उसके बाद कट कर देना है और यहाँ पे एक नॉट लगा देना है।
और यहाँ पे भी एक नॉट लगा देना है। तो ये मैंने यहाँ पे नॉट बांध दिया है, अब इसको काट देना है। तो ये टसल रेडी हो गया। अब इसको हमें यहाँ पे लगाना है। उससे पहले मैं जो ये गोटा रखी हूँ तो यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, तो इसको छुपाने के लिए यहाँ पे मैं इसको ऐसे डबल करके और ग्लू से सेट कर दूंगी। तो गोटा को मैंने लगा दिया है और इसको पीछे के साइड से ऐसे करके ग्लू से सेट कर देना है। तो ये मैंने टसल भी लगा दिया है। अब इसको थोड़ा सा ऐसे वी शेप में कट कर दूंगी। मैंने इसे वॉल पे हैंग कर दिया है। बेडरूम हो चाहे ड्राइंग रूम, कहीं पे भी इसे हैंग करेंगे तो बहुत ही खूबसूरत दिखेगा। और आज के ये इजी DIY अगर पसंद आया होगा तो एक लाइक देना ना भूले और मेरे वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। सब्सक्राइब करते ही जो बेल आइकन आते हैं उसे प्रेस कीजिएगा, तो मैं जो न्यू वीडियोस अपलोड करूंगी आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा, तो आप उसे देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं कोई नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।